ओस्टेलिया पहला T20 मुकाबला जीता बैमानी से दोस्तों हम सब जानते हैं भारत और ओस्टेलियाई टीम के बीच में कल पहला T20 मुकाबला खेला गया जिसमें ओस्टेलिया ने 4 विकिट से जीत दर्च की लेकिन क्या है पूरी खबर की जानकारी आखिरकार कौन सी बैमानी करी ओस्टेलियाई टीम बताएंगे आपको इस वीडियो में उससे पहले आप में हैं हमारे चैनल मेंने तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें दोस्तो मैं आपको बता दू ओस्टेलियाई टीम ने टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का फैसला किया जवाब में भारती टीम की तरफ से केल राहूल और रोहिस सर्मा की जोड़ी आई जिसमें रोहिस सर्मा और विराट कोली अपनी विकिट जल्दी गवा दिये लेकिन सूर कुमार यादो और केल राहूल की तूफानी जोड़ी के कारण और हार्दिक पांडिया की 71 रनों की नाबाद पारी के बदोलत भारती टीम ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 208 रन बना दिये 6 विकिट के नुकसान पर जवाब में ओस्टेलियाई टीम ने 4 विकिट सेस रहते हुए ये जीत दरच कर ली दोस्तों मैं आपको बता दू अमपायर्स ने काफी सारी बही मानी करी इस मैच में दो दो बार ऐसे डिसीजन लिये जब भारती टीम के पक्ष में थे लेकिन उन डिसीजन को ओस्टेलिया टीम की तरफ करते वे अमपायर्स ने की इस मैच में बड़ी चीटिंग